इस सजा के साथ ही नियाले ने दोनों आरोपियों को दस-दस हजार रुपए के आर्थिक जुर्माने से भी दंडित किया विशेश लोग अभी उचिक राहुल सनाजे ने बताया कि यह मामला साल 2013 का है केलवा थाना शेत्र में आरोपी राजुराम और ओमाराम ने तारुराम भील पर जानलेवा हमला कर दिया था इस मामले में सिर पर चोट लगने से कंफी रूप से घायल तारुराम की मौत हो गई थी जिसके बाद केलवा थाना पुलिस ने मामले की जाच कर S.C.S.T. कोट में परिवाद पेश किया इस मामले में नियाएधीश ने आरोपी राजुराम और ओमाराम को दोशी मानते हुए दोनों को आजीवन कारावास की ससा सुनाई इसके साथ ही नियाएले ने दोनों आरोपियों 10,000 रुपए का आर्थिक जुर्मारा भी लगाया सुनवाई के दौरान अभियोजन पक्ष की और से 22 गवा और 32 दस्तावेज पेश किये गए सदा सुनने के बाद पुलिस ने दोनों आरोपियों को जेल भेज दिया केलवा थना के वर्ष 2013 की एक मडर के केस में आज माननी है ऐसे एस्टी नियाले ने अभियोग्त राजुराम और ओमाराम को आज जीवन कारवास वाद 30,000 रुपे की सजा से दंडिद किया वर्ष 2013 की प्रक्रण में अभियोग्त दोनों अभियोग्त गण ने तारूलाल की मार पिट कर की ती जिसे उसकी सिर में चोटे आई थी और उसकी प्रती हो गए थी उस पक्रण में अभ्यूजन की ओर से 22 गवा व 32 पेश किये गए जिसमें नियाले द्वारा उक दोनों अभ्यूद करण को दोशी मान कर आज आज इवन कारावाज 10-10 जार रुपे की जुर्माने से धंडित किया गया